Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, जैसा कि आप चैनल पर देख रहे होंगे, UPPSC RO ARO के लिए हम लोग Y C T यानी यूथ कंपटीशन टाइम्स बुक जो है प्रैक्टिस सेट को कवर कर रहे हैं, जिसमें कि जो है दस प्रैक्टिस सेट दिए गए हैं, जहां पर पाँच हिंदी के मिलेंगे और पाँच जीएस के हैं। तो हिंदी के टेस्ट को हम लोग अब कवर कर रहे हैं, अभी तक दो टेस्ट कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद जो है जीएस का सीरीज चलेगा। आज की इस वीडियो में हिंदी का प्रैक्टिस सेट नंबर तीसरा कवर कर, अभी तक जितने भी प्रैक्टिस सेट कवर कराए गए हैं, जैसे कि ध्येय आई का जो टेस्ट सीरीज है, जहां पर छः टेस्ट अभी तक हो चुके हैं। तो छः टेस्ट में जो है छः हिंदी के हैं और छः जीएस के हैं। तो चैनल के माध्यम से आपने छः के छः हिंदी कवर कर लिए हैं और अभी तक जीएस में आपने पहला, दूसरा और पांचवा कवर किया है, जिसमें कि जीएस के तीन टेस्ट आपके बच रहे हैं, छः हो चुके हैं। तो उनको भी आपको इसी हफ्ते में मिल जाएगा तीनों टेस्ट। आज की इस वीडियो में प्रैक्टिस सेट नंबर तीसरा हम लोग कवर करेंगे और जितने भी, चाहे वो PCS मंत्रा का हो, ध्येय आई का हो, सभी टेस्ट का लिंक आपको प्लेलिस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यदि आपने अभी तक कवर नहीं किया है तो जाकर के कवर कर सकते हैं। आइए प्रैक्टिस सेट नंबर तीसरा कवर करते हैं। पहला प्रश्न है कि वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? वर्तनी की दृष्टि से दाई लिखा है, तो इसका अगर आप शुद्ध वर्तनी बनाएंगे तो शुद्ध वर्तनी इसका आप दाई कैसे लिखते हो? तो यहाँ पर अशुद्ध है, ऑप्शन यहाँ पर आपका ये राइट आंसर बन जाएगा, बाकी सभी सही है। अशुद्ध वर्तनी की यहाँ पर पहचान करनी है। राइट आंसर यहाँ पर क्या बनेगा? नूपुर लिखा हुआ है तो नुपुर लिखा है, आप जानते हो शुद्ध वर्तनी जो होता है वह नूपुर होता है, तो इसलिए यहाँ पर जो है आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। त्याज बिल्कुल सही है, बिरहणी भी सही है, वांछनीय भी सही है। अगला है कि कच्छा शब्द का शुद्ध उच्चारण क्या होता है? कच्छा शब्द का शुद्ध उच्चारण कक्षा, ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है कि नीचे दिए गए वाक्य की सही वाक्य भेद को पहचानना है। राम पढ़ रहा था परंतु राम रमेश सो रहा था। तो यूथ कंपटीशन टाइम्स में कहीं भी इन्होंने वाक्य भी दे रखा है तो आपके सिलेबस में है नहीं, छः ही टॉपिक है आपके सिलेबस में। इसका आंसर आप जान लीजिए कि आंसर इसका संयुक्त वाक्य है। यहाँ पर भी वाक्य भेद पूछा गया है, तो इसका अगर आप अदर कंपटीशन की टाइम तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ठीक है, निषेधवाचक वाक्य हो जाएगा ये। अगला है कि निम्न, यहाँ पर भी आपका संयुक्त वाक्य को पहचानना है, राइट आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला है आपका सिलेबस का है कि दिए गए विकल्पों में से बादल का समानार्थी शब्द कौन सा विकल्प है? बादल का समानार्थी, तो बादल का जो समानार्थी होगा वह होगा अम्बुद। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। यहीं पर अम्बुज है, नीरज है, जलज है, ये आप जानते हो कमल के पर्यायवाची होते हैं।
नेक्स्ट है, इनमें से एक शब्द बैल का पर्यायवाची कौन सा नहीं है उसको चुनना है। तो बैल का पर्यायवाची यहाँ पर कौन सा नहीं है? अश्म दिया है, यह पत्थर का होता है। बाकी वृषभ है, गो है, बलिवर्द, ये सभी होते हैं बैल के पर्यायवाची। ऑप्शन ए राइट आंसर है। धन का पर्याय आपको बताना है, तो धन का पर्याय क्या होता है? तो धन का पर्याय आपको बताना है। तो धन का पर्याय इसका अर्थ जो है, धन का पर्याय जो है अर्थ होता है। इसके अलावा इसके अन्य जो अर्थ होंगे पर्यायवाची, वो संपत्ति है, योग है। अगला है कि दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प दूध का पर्याय नहीं है? तो दूध का पर्याय कौन सा नहीं होगा? आप जानते हो दुग्ध भी होगा, पय भी है, गोरस है, लेकिन अमीय जो है ये नहीं होगा। तो अमीय यहाँ पर आपका राइट आंसर बन जाएगा, क्योंकि अमीय ये आपका अमृत का पर्यायवाची होता है। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तरक्की का पर्याय नहीं है? किसका? तरक्की का। तरक्की का यहाँ पर कौन सा पर्याय नहीं होगा? राइट आंसर यहाँ पर आपका बन जाएगा ऑप्शन सी, अपकर्ष। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अभिलाषा का पर्यायवाची होगा? अभिलाषा। तो अभिलाषा जो है यह किसका पर्यायवाची? तो अभिलाषा का, इच्छा, इच्छा का। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर बनेगा। तो इच्छा अभिलाषा का पर्यायवाची है, जबकि यहाँ पर बन दिया है, विपिन है और दाम है। यह जो है आप जानते हो किसके होंगे? ये तीनों के तीनों आपकी किसके हो जाएंगे? ये तीनों हो जाएंगे जंगल के पर्यायवाची। अगला है आपका निम्नलिखित विकल्प दिए गए इनमें से जंगल का पर्यायवाची समानार्थी कौन सा नहीं होगा? तो जंगल का समानार्थी कौन सा नहीं है? सुनसान जंगल का पर्याय है। अरण्य यहाँ पर दे रखा है, अरण्य जो है आपका ये किसका होता है? तो यह जो है अरण्य का होगा समानार्थी। तो कस्बा दे रखा है और नगर दे रखा, और यहाँ पर जंगल का समानार्थी पूछा था, तो राइट आंसर ऑप्शन बी सही जवाब बन जाएगा, ऑप्शन बी। अगला है कि गंगा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? गंगा का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो गंगा का पर्यायवाची शब्द होता है भागीरथी। भागीरथी, इसके अलावा सुरसरी होगा, मंदाकिनी होगा, लेकिन अवतरणी दे रखा है। अवतरणी जो है यह जो प्रसंग वगैरह लिखा जाता है पुस्तक के पहले, है ना, प्रस्तावना के अभिप्राय में लिया जाता है। तो यहाँ पर क्या है, अवतरणी जो है गंगा पर्यायवाची नहीं होगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। बाकी गंगा के पर्यायवाची आप जानते हो, मंदाकिनी, भागीरथी, सुरसरी है, विष्णुपदी, देवनदी, जाह्नवी, सुरसरिता, है ना, ये सब होते हैं।
अगला प्रश्न है कि कौशल, कौशल का पर्यायवाची नहीं है कौन सा, आपको बताना है। तो दक्षता दे रखा है, कौशल का होता है, कुशलता भी कौशल का पर्यायवाची होगा, पटुता भी है, लेकिन अभ्यागत नहीं होगा, क्योंकि अभ्यागत जो है पर्यायवाची किसका होता है, तो अभ्यागत यानी कि यह जो है अतिथि का पर्यायवाची होगा। किसका? अतिथि का पर्यायवाची होता है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। क्रोध शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? क्रोध शब्द का पर्यायवाची होता है अमरस। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर बन जाएगा। जबकि यहाँ पर संताप दे रखा है, वैमनस्य है और इसके अलावा भीत दे रखा है, तो भीत जो है यह डर का पर्यायवाची होता है। संताप यह जो है आपका दुख का पर्यायवाची होगा और वैमनस्य दे रखा है तो सिंपल सी बात यह किसका होगा? शत्रुता का पर्यायवाची। तो अमरस किसका? क्रोध का। आगे, दशरथ के प्राण राम के लिए आकुल थे। दशरथ के प्राण राम के लिए आकुल थे, वाक्य में मुख्य विशेष्य क्या है? मुख्य विशेष्य। तो विशेष्य पूछा गया है, जिसकी विशेषता बताई जाए वह विशेष्य होगा। तो दशरथ के प्राण राम के लिए आकुल थे, आकुल प्राण की यहाँ पर बात की गई, तो प्राण यहाँ पर क्या है? प्राण आकुल थे, तो प्राण यहाँ पर क्या है? मुख्य विशेष्य है। तो विशेष यहाँ पर क्या हो जाएगा? मुख्य। ऑप्शन यहाँ पर सी राइट आंसर, प्राण। अगला प्रश्न है कि वह कृषकाय व्यक्ति दौड़ने लगा, वह कृषकाय व्यक्ति दौड़ने लगा, इस वाक्य में विशेष क्या होगा? विशेष यानी जिसकी विशेषता बताई जाए। यहाँ पर कृषकाय व्यक्ति, व्यक्ति कौन है? कृषकाय। तो व्यक्ति यहाँ पर क्या है? आपका विशेष्य है, कृषकाय यहाँ पर विशेषण होगा। तो राइट आंसर आपका ए होगा, व्यक्ति। ऑप्शन ए सही जवाब है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित शब्दों में से विशेष्य कौन है? आकाशीय दिया हुआ है, तो आकाशीय विशेष से पूछा जा रहा है, तो आकाश से बना है आकाशीय, तो आकाश है विशेष और आकाशीय क्या है? विशेषण। तो ये आपका क्या है? विशेष्य है और यह विशेषण है। आराध्य लिया है, तो ये भी आपका विशेषण, आश्रित ये भी आपका विशेषण है। तो यहाँ पर विशेष से पूछा है, तो ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर बन जाएगा, तो बी सही जवाब है। कमीज का रंग नीला है, विशेष से पहचानना है।
कमीज का जो रंग है वह नीला है। तो यहाँ पर विशेषता किसकी बताई जा रही है? नहीं, जो कमीज है वो क्या है? नीली है। तो नीली कमीज है, तो कमीज यहाँ पर क्या है आपका? विशेष से होगा, और नीला आपका क्या हो जाएगा? विशेषण। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? विशेष से है, यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट है कि चाय की फीकी है, इस वाक्य में फीकी किस प्रकार का विशेषण है? तो फीका, मीठा है ना, तीखा, ये सब क्या है आपके गुण होंगे। तौल तो पाओगे नहीं, परिमाण तो होगा नहीं आपका, संख्या में होगा नहीं कि कितना है, पाँच सौ फीकी है कि छः सौ है ना, या पाँच सौ किलो है, तो ना तो परिमाण ना तो सार्वनामिक गुणवाचक विशेषण। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा, सी आपका करेक्ट आंसर है। फीकी, तो फीकी क्या होगा आपका? विशेषण है। चाय यहाँ पर विशेष से है, तो फीकी विशेषण यानी गुणवाचक। दूध मीठा है, क्या है दोस्त? दूध जो है वो मीठा है, तो दूध यहाँ पर विशेष है, मीठा विशेषण है। इस वाक्य में मीठा किस प्रकार का विशेषण होगा? तो यहाँ पर सिंपल सी बात, गुण, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है कि अच्छे बच्चे कभी झूठ नहीं बोलते, इस वाक्य में अच्छे किस प्रकार का विशेषण होगा? बच्चे क्या है यहाँ पर? विशेष से है। अच्छे यानी बच्चों की विशेषता क्या, यानी अच्छे बच्चे होंगे, तो अच्छे यहाँ पर क्या है? विशेषण होगा। तो कभी झूठ नहीं बोलते इस वाक्य में अच्छे, तो अच्छे क्या हो जाए? गुण है भाई, अच्छे बच्चे हैं। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। इनमें से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? तो विशेषण काला कपड़ा यानी काला विशेषण हो जाएगा, शांत आदमी, आगामी परीक्षा, तो ये सब हो सकते हैं आपके। काला है लेकिन यहाँ पर तुम दे रखा है तो तुम नहीं होगा, ठीक है, तो यहाँ पर तुम नहीं, तो राइट आंसर क्या? ऑप्शन बी सही जवाब बन जाएगा। तुम क्या है? यह है कि यहाँ पर सर्वनाम है। तुम क्या है? सर्वनाम है। तो हिंदी व्याकरण में आप जानते हैं कुल ग्यारह सर्वनाम होते हैं। तो तुम जो है एक तरह से क्या हो सकता है? पुरुषवाचक सर्वनाम, जो वर्तमान वक्ता, श्रोता तथा किसी अन्य के लिए प्रयुक्त होता है, जैसे कि मैं, तुम, वह आदि, ये सभी क्या हो जाएंगे आपकी सर्वनाम। अगला है आपका कंठ का विशेषण बताना है। कंठ का विशेषण क्या होगा? कंठ, तो कंठ विशेष विशेषण के यहाँ पर आपको बताना है। राइट आंसर बन जाएगा कंठ, ऑप्शन यहाँ डी राइट आंसर है। अग्नि का विशेषण क्या होगा? तो अग्नि से बना आग्नेय, ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर यानी बी आपका राइट आंसर होगा, आग्नेय। अगला है कि निम्नलिखित तद्भव तत्सम युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अदरक तद्भव, इसका तत्सम आर्द्रक होता, ये बिल्कुल सही है।
इसके अलावा लिखा हुआ है अनाड़ी, तो अनाड़ी तद्भव, इसका तत्सम अनारी होगा, ये भी है। अमी से यहाँ पर बना रहे अमृत, ठीक है, तो अमी आपका यहाँ पर क्या है, तत्सम होगा यानी तद्भव होगा और इसका तत्सम बनता है अमृत, ये भी सही है। अपना का यहाँ पर आत्म बताया गया है, तो अपना का जो तत्सम होता है वो आत्मना, ये पूरा लिखना चाहिए तो थोड़ा लिख दिया इन्होंने, आत्मना होता है, ठीक है। अपना का तत्सम क्या होगा, अपना तद्भव है, इसका तत्सम होता है आत्मना, तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन होगा डी। तो डी क्या है आपका, गलत है, ठीक है, तो यही सुमेलित नहीं होगा, ऑप्शन डी सही जवाब है। निम्नलिखित में से अर्ध तत्सम शब्द को पहचानना है, तत्सम अर्ध तत्सम शब्द को पहचानिए। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा आपका अक्षर। तो अक्षर ये एक अर्ध तत्सम है, इसका तत्सम जो बनाओगे आप क्या हो जाएगा, अक्षर। अगला है कि निम्नलिखित में से तद्भव शब्द अटारी का तत्सम रूप क्या होगा? तो अटारी से बनेगा आपका अट्टालिका, ऑप्शन यहाँ पर डी राइट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम है? तत्सम शब्द की पहचान करनी है। चंद्रबिंदी दिखेगी तो ये तद्भव होगा। आग भी आपका तद्भव होता है, अग्नि तत्सम होता है, ठीक। अग्र दिया यहाँ पर, अग्र, अग्र तो संस्कृत जैसा दिख रहा आपको, अग्र जो है ये आपका क्या है, तत्सम है। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। आज दिया है, आज का तत्सम जब बनाओगे तो इसका आज का तत्सम होता है अद्य, ठीक है। तो अग्र यहाँ पर तत्सम है, तत्पर यानी जो तद्भव रहा कौन सा, आगे, तो आगे से बना है अग्र, ठीक है। तो अग्र तत्सम और आगे यहाँ पर तद्भव है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है अमी, अमी का तत्सम रूप क्या होगा? अमी अमृत, तो अमी तद्भव, इसका तत्सम होता है अमृत। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी सही जवाब है। नेक्स्ट है तत्सम शब्द यहाँ पर पहचानना है, कौन सा तत्सम है। तो यहाँ पर पृष्ठ लिखा है, तो पृष्ठ एक क्या है, तत्सम शब्द है। ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। किससे बना है, पीठ से, पीठ से बना है पृष्ठ। माता तद्भव है, इसका तत्सम बनाओगे मातृ होगा, ठीक है। आंचल लिखा है, इसका तत्सम होता है अंचल। काठ लिखा है, काष्ठ, इसका जो है तत्सम होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन है। अगला तैंतीस नंबर है, अखरोट शब्द का तत्सम रूप आपको बताना है। अखरोट, तो अखरोट का तत्सम क्या होता है, अक्षोट। ऑप्शन यहाँ पर आपका बी राइट आंसर है। तो अखरोट का होगा अक्षोट। अगला है अंगीठी का तत्सम रूप आपको बताना है। तो अंगीठी का जो तत्सम रूप होता है क्या होता है, अग्निष्ठिका। ये राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। दिए गए शब्दों में से एक शब्द तत्सम है, उन्हें आपको चिन्हित करना है। तो इसमें से तत्सम कौन सा है, यानी बाकी तद्भव होंगे आपके। पोथी दिया है, पोथी एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है पुस्तक, तो ये तो आपका तत्सम है नहीं। पानी दिया हुआ है, पानी भी एक तद्भव है, इसका तत्सम होता है जल। अन्न, यहाँ पर घर दिया है तो घर एक तद्भव है, इसका तत्सम होता है गृह। इसके अलावा आपका दिया है अन्न, तो अन्न एक यहाँ पर तत्सम है, राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अनाज से बना है अन्न, अनाज जो है ये तद्भव शब्द होता है और अन्न एक तत्सम रूप, ऑप्शन डी सही जवाब। अगला है अगहन। अगहन का तत्सम रूप कौन सा होगा? अगहन का तत्सम रूप, अगहन का तत्सम रूप होता है अग्रहायण। ऑप्शन यहाँ पर आपका ये राइट आंसर बन जाएगा। तो अगहन पूछ ये सब जानते हो, वैशाख जेठ आषाढ़ है ना, तो अगहन हिंदू पंचांग का एक महीना होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो राइट आंसर ऑप्शन होगा। बाकी आप जानते हो, यानी जो शब्द हैं जिनको कि संस्कृत से बिना परिवर्तन के हिंदी में ले लिया गया, उन्हीं को आप तत्सम शब्द कहते हो। अगला है कि मन को हरने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? यहाँ पर सर्वाधिक उपयुक्त शब्द आपको बताना है, मन को हरने वाला अर्थात मनोहर। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट है कि जो कहा ना जा सके इस वाक्य के लिए सही शब्द कौन सा होगा? जो कहा ना जा सके वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या होगा? जो कहा ना जा सके अर्थात अकथनीय। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। जो कहा ना जा सके अकथनीय होगा, जिस पर विश्वास ना किया जा सके अविश्वसनीय होगा, अकरणीय दिया है, रहस्य दिया है। यहाँ पर पूछा गया था जो कहा ना जा सके, तो जो कहा ना जा सके अकथनीय होगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बनेगा। सबसे पहले गिना जाने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द, सबसे पहले गिना जाने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? सबसे पहले यानी आगे की बात की जा रही अग्र, तो अग्र क्या हो जाएगा? अग्रगण्य। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। जहाँ जाना संभव ना हो, जहाँ जाना संभव ना हो, तो जहाँ जाना संभव ना हो वाक्यांश के लिए शब्द क्या बनता है? अगम। ऑप्शन यहाँ पर ही राइट आंसर बन जाएगा।
अगम है, सुगम में दे रखा, सुगम ने सुगम, तो सुगम जो होता है, सुगम तो सुगम होता है जहाँ सरलता से जाया जा सके, और जहाँ जाना संभव ना हो अगम हो जाएगा। अजय दे रखा है तो जिसे जीता ना जा सके अजेय होगा। अगला है कि निम्न में से जो जानता हो, तो जो जान, जो ना जानता हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? जो ना जानता हो वाक्यांश के लिए हो जाएगा अज्ञ। ऑप्शन यहाँ पर बी सही जवाब है। ज्ञानी दिया हो भाई, यानी जिसे ज्ञान या जानकारी हो ज्ञानी होगा। अज्ञानी दे रखा है यानी किसी चीज का ज्ञान या समझ ना होना अज्ञानी होगा। अज्ञेय दे रखा है जिसे जाना ना जा सके अज्ञेय होगा, और जो जानता है अज्ञ होगा, यानी ऑप्शन बी राइट आंसर। अगला है कि जो पीने योग्य नहीं हो, जो पीने योग्य नहीं हो वाक्यांश के लिए एक शब्द, तो जो पीने योग्य ना हो आप कहोगे क्या? अपेय, यानी ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। अगला है कि जो ना जाना गया हो, जो ना जाना गया हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? जो ना जाना गया हो अर्थात अज्ञात। ऑप्शन यहाँ पर आपका ही राइट आंसर बन जाएगा। जो पढ़ा ना गया हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या बनेगा? जो पढ़ा ना गया हो यानी अपठित होगा। ऑप्शन यहाँ पर आपका ये राइट आंसर बन जाएगा। आस्तिक रेखा यानी कि जो ईश्वर में विश्वास रखता हो आस्तिक होता है। जटिल जो सरल ना हो जटिल होगा। अपठनीय दे रखा है जो पढ़ने योग्य ना हो। जिनकी आशा ना की गई हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? जिनकी आशा ना की गई हो वाक्यांश के लिए एक शब्द हो जाता है अप्रत्याशित। ऑप्शन ए राइट आंसर बन जाएगा। प्रत्याशित दिया है यानी जिसकी आशा की गई हो प्रत्याशित होगा, जिसकी आशा ना की गई हो अप्रत्याशित होगा। जिसकी चाह या आशा हो अपेक्षित होता है। आगे बढ़ते हैं। अगला है कि ज्ञात या कल्पित तथ्यों के आधार पर लिया गया निर्णय के लिए एक शब्द क्या होगा? ज्ञात या कल्पित तथ्यों के आधार पर लिया गया निर्णय के लिए एक शब्द क्या होता है? राइट आंसर बन जाएगा अध्याहरण। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी सही जवाब बन जाएगा। दूसरा दिया है अनुमोदन, तो अनुमोदन यानी किसी मत या कार्य पर सहमति प्रकट करना, किसी मद या यानी किसी मत या कार्य पर सहमति प्रकट करना अनुमोदन कहलाता है एक शब्द में।
अपठित दिया है, यानी जो पढ़ा ना गया हो अपठित होगा। परिकल्पना दिया है तो परिकल्पना यानी किसके लिए वाक, किस वाक्यांश के लिए होगा, तो वाक्यांश बनेगा आपका तर्क के लिए किसी बात की कल्पना करना परिकल्पना होता है। तर्क के लिए किसी बात की कल्पना करना एक शब्द में कहा जाता है परिकल्पना। तो राइट आंसर ऑप्शन सी। अगला प्रश्न नंबर सैंतालीस है, इनमें से एक वाक्य शुद्ध कौन सा है? इनमें से शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। पहला दिया है कि मेरा प्राण संकट में है, तो मेरा प्राण संकट में नहीं, यहाँ पर शुद्ध वाक्य होना चाहिए था क्या, मेरा की जगह होना चाहिए था मेरे, तो मेरे प्राण क्या है, संकट में है, तब यह शुद्ध होता है, इसलिए गलत हो गया। दूसरा है कि सोमवार को रेलवे के कई कर्मचारी गिरफ्तार हुए, तो कई की जगह यहाँ पर यूज होना चाहिए अनेक कर्मचारी, ठीक है, एक से अधिक अनेक। तो सोमवार को रेलवे के अनेक कर्मचारी गिरफ्तार हुए, तब यह सही होता। अपराधी को मृत्युदंड की सजा दी गई है, अपराधी को मृत्युदंड की सजा दी गई है, तो दंड ही अपने आप में क्या है, सजा ही है। तो अपराधी को मृत्यु दंड दिया गया है, तब यह सही होता। अपराधी को मृत्युदंड दिया गया, दिया गया, तब यह सही होता, इसलिए यह भी क्या है, अशुद्ध हो गया। महादेवी वर्मा छायावाद की प्रसिद्ध कवयित्री हैं, यह बिल्कुल सही वाक्य है। ऑप्शन ए यहाँ पर आपका गलत है, बी भी गलत, सी भी गलत, तो डी आपका बिल्कुल सही जवाब बन जाएगा। इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? शुद्ध वाक्य की पहचान करनी है। पहला है कि लता ने दो चिट्ठियां लिखी, लता ने दो चिट्ठी लिखी, लता ने दो चिट्ठी लिखी, लता दो चिट्ठी लिखी, तो ये सब क्या है आपकी, गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर सही वाक्य आपका बिल्कुल जो है वो ऑप्शन ए होगा, लता ने दो चिट्ठियाँ लिखी। अगला प्रश्न है कि इनमें से शुद्ध वाक्य का चयन करना है। शुद्ध वाक्य, पहला वाक्य लिखा है कि भारत में अनेक बोली है। भारत में अनेक बोली की, बोली अनेक की जगह आप लगाओ तो अनेक के साथ क्या होना चाहिए, तो बोलियां। भारत में अनेक बोलियां हैं, तब ये क्या है, सही होता, इसलिए हो गया यह गलत। भारत में अनेकों बोलियां हैं, अनेकों की जगह होना चाहिए था अनेक। भारत में अनेक बोलियां हैं, यह बिल्कुल सही है, ऑप्शन सी राइट आंसर बन जाएगा।
अगला प्रश्न नंबर है पचास। निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। अशुद्ध वाक्य का पहला लिखा है, लड़की दौड़ती है, बिल्कुल सही है। शहर अच्छा है, यह भी सही है। बादशाह खांसती है, तो बादशाह पुल्लिंग बादशाह क्या हो जाए, खांसते हैं, ठीक है। खांसना की जगह क्या होना चाहिए, खांसते हैं, खांसती की जगह, ठीक है, क्योंकि पुल्लिंग है तो यहाँ पर भी क्या है, खांसती यूज होगा, तो इसलिए यह क्या है, गलत है। अशुद्ध वाक्य क्या था, ऑप्शन सी। होटल ठीक है। आगे, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उत्कर्ष का विलोम होगा? उत्कर्ष का विलोम शब्द क्या है? तो उत्कर्ष का विलोम क्या होगा, अपकर्ष। ऑप्शन यहाँ पर आपका ही राइट आंसर है। तो उत्कर्ष का क्या होगा, अपकर्ष होगा ना कि उपकर्ष, ठीक है। इसके अलावा अंत दे रखा है तो ये आप जानते हो प्रारंभ का होगा, प्रारंभ का विलोम है। पतन दिया है तो पतन आप जानते हो उत्थान का विलोम होगा, किसका, उत्थान का। आगे अगला है कि दिए गए विकल्पों में अवनि का विरोधार्थी यानी अवनि का आपको विलोम बताना है। तो अवनि आप जानते हो यानी पृथ्वी, तो यहाँ पर अवनि की जगह क्या होगा, विलोम इसका विरुद्ध अंबर होगा, आकाश। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। प्रकाश का विलोम आपको बताना है, प्रकाश मतलब उजाला हो गया, तो अंधकार, प्रकाश का विलोम हो जाएगा अंधकार। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। तो प्रकाश का विलोम होगा अंधकार। तम दिया है तो तम का विलोम यहाँ पर अंधकार, तो तम की जगह आलोक होता है, इसका विलोम तम का आलोक होता है। इसके अलावा अंधियारा दिया है तो अंधियारा का होगा उजियारा विलोम। अगला प्रश्न है साहचर्य का विलोम शब्द आपको बताना। साहचर्य का विलोम, साहचर्य का विलोम होता है अलगाव। ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर बन जाएगा। असहयोग आप जानते हो विलोम सहयोग होगा, सहयोग होता है। वैमनस्य दिया है, निशत्रुता की बात की गई तो वैमनस्य क्या हो, क्या होगा, सौमनस्य होता है। क्या होता है, सौमनस्य। तो वैमनस्य का विलोम होता है सौमनस्य। आगे स्पृश्य का विलोम आपको बताना, स्पृश्य का विलोम, स्पृश्य का विलोम अस्पृश्य होगा, यानी ऑप्शन यहाँ पर आपका डी राइट आंसर है। साधु का विलोम आपको बताना है। साधु का विलोम शब्द होता है असाधु। ऑप्शन यहाँ पर डी राइट आंसर बन जाएगा।
सहोदर, सहोदर का विलोम आपको बताना है। सहोदर का विलोम होता है अन्योदर। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है संतोष। तो संतोष महाधन है, तो यहाँ पर जो रेखांकित शब्द संतोष लिया है, संतोष का आपको विलोम बताना है। तो संतोष का विलोम हो जाएगा असंतोष। ऑप्शन ई राइट आंसर बनेगा। अस्वीकार दिया है तो स्वीकार होता है इसका विलोम, है ना। सहयोग है तो असहयोग होगा, असहयोग सहयोग। अगला, लौकिक जगत की माया में सभी फंसे हुए हैं। तो यहाँ पर जो लौकिक दिया है, लौकिक का आपको विलोम बताना है। विलोम, लौकिक का विलोम होगा अलौकिक। ऑप्शन यहाँ पर ही राइट आंसर बन जाएगा। कुटिल दिया है तो यह सरल होता है विलोम इसका। इसके अलावा सांसारिक दिया है तो सांसारिक का पारलौकिक विलोम होता है, पारलौकिक, ठीक है। अंतिम प्रश्न नंबर है साठ। साठ नंबर, यश का विलोम आपको बताना है। यश का विलोम होता है अपयश। ऑप्शन यहाँ पर आपका सी राइट आंसर बन जाएगा। हानि दिया है तो लाभ हानि विलोम होता है। अपमान दिया है तो मान का विलोम अपमान होता है। दुर्भाग्य दिया है तो इसका विलोम भाग्य होता है। तो इसी तरह आपने साठ प्रश्न की जो है, इन साठ प्रश्नों के साथ प्रैक्टिस सेट नंबर तीसरा कंप्लीट कर लिया है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा दोस्त, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। Thanks for watching, God bless you all. PDF आपको at the rate U P P C S kingdom पर मिल जाएगी।